हैदराबाद मौसम विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि Telangana में तीन दिनों तक भारी बारिश होगी। मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने हैदराबाद के लोगों से बाहर नहीं निकलने का सुझाव दिया। हैदराबाद शहर में सुबह से ही हो रही बारिश को लेकर मंत्री तलसानी ने जीएचएमसी के अधिकारियों को सतर्क किया। मंत्री ने अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया कि लोगों को परेशानी न हो, क्योंकि सुबह से ही बारिश हो रही है। लोगों को आपातकालीन सेवाओं के लिए जीएचएमसी नियंत्रण कक्ष में शिकायत करने की सलाह दी जाती है। Banjara Hills, Jubilee Hills, Madhapur, Kondapur, Gachibowli, Kukatpally, Hydernagar, Bachupally, Abdullapurmet इलाकों में आज भारी बारिश हुई। इससे सड़कों और कई कॉलोनियों में पानी भर गया। आज रविवार की छुट्टी होने के कारण यातायात में ज्यादा व्यवधान नहीं है। मंत्री ktr ने नलगोंडा जिले के लोगों को खुशखबरी दी। उन्होंने कहा कि नलगोंडा में जल्द ही आईटी हब शुरू किया जाएगा। ktr ने ट्विटर पर इसकी घोषणा की। यह स्पष्ट किया गया है कि नलगोंडा में आईटी हब का उद्घाटन कुछ ही हफ्तों में किया जाएगा और निर्माण कार्य जल्द ही पूरा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि Telangana सरकार दूसरी श्रेणी के शहरों में आईटी हब स्थापित करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। उन्होंने याद दिलाया कि वरंगल, करीमनगर, निजामाबाद, सिद्दीपेट और महबूबनगर जिलों में आईटी हब पहले ही शुरू हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि नलगोंडा में जल्द ही आईटी हब बनकर तैयार हो जाएगा और आने वाले दिनों में सभी जिला केंद्रों में आईटी हब स्थापित करने के प्रयास किया जाएगा। लेकिन आज बीआरएस सरकार ने हैदराबाद में आईटी हब की शुरुआत की, लेकिन आईटी हैदराबाद तक ही सीमित नहीं है, बल्कि जिलों तक का भी विस्तार करना चाहता है। उसी का एक भाग के रूप में प्रमुख शहरों में आईटी का विस्तार करने का निर्णय लिया गया। इस उद्देश्य से भवनों का निर्माण किया जा रहा है। जिला केंद्रों के विस्तार से ग्रामीण क्षेत्रों के छात्रों को भी लाभ होगा। उन्होंने कहा कि इससे नए आविष्कार होने के साथ साथ रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होंगे। सेरिलिंगमपल्ली निर्वाचन क्षेत्र में बीआरएस की हवा जारी है। पार्टी में पलायन दिवस प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। सीएम kcr की विकास और कल्याणकारी योजनाओं से आकर्षित कांग्रेस और भाजपा के नेता और कार्यकर्ता बीआरएस में शामिल होने में रुचि दिखा रहे हैं। शेरलिंगमपल्ली निर्वाचन क्षेत्र के गच्चीबौली डिवीजन गोपनपल्ली के 30 लोग भाजपा नेता वेणुगोपाल के नेतृत्व में बीआरएस पार्टी में शामिल हुए। इन सभी को आर के पुड़ी गांधी गुलाबी स्कार्फ ओढ़ाकर पार्टी में आमंत्रित किया गया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सरकार सभी समुदायों के कल्याण की दिशा में काम कर रही है। उन्होंने कहा कि गांवों में इतने विकास कार्य हो रहे हैं जितने पहले कभी नहीं हुए। उन्होंने अगले चुनाव में एक बार फिर बीआरएस के ताजपोशी करने का आह्वान किया। वेणुगोपाल रेड्डी ने कहा कि वे पार्टी में शामिल हुए क्योंकि वे सरकार द्वारा किए जा रहे विकास कार्यों से आकर्षित हुए थे।
Patancheru Lions Club NMR medical college Sangareddy तत्वाधान में एक निशुल्क चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में विधायक गुडेम महिपाल रेड्डी ने हिस्सा लिया और इसकी शुरुआत की।
बाद में विधायक महिपाल रेड्डी का मेडिकल परीक्षण कराया गया। आंख, मधुमेह और दांत संबंधी सभी जांच एमएनआर मेडिकल कॉलेज के विशेष डॉक्टर द्वारा की गई। आयोजकों ने सभी से इस निःशुल्क उपचार का उपयोग करने का अनुरोध किया। इस कार्यक्रम में लायंस क्लब के अध्यक्ष पटानचेरू एन जयपाल, गुडेम मधुसूदन रेड्डी, पटानचेरू मार्केट कमेटी के अध्यक्ष बैकाडा विजय, अफजल सीनैया और अन्य ने भाग लिया।
केंद्रीय मंत्री और bjp Telangana अध्यक्ष किशन रेड्डी ने मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम में हिस्सा लिया। मतदाता सत्यापन एवं नामांकन कार्यक्रम काचीगुड़ा के भमन्ना गली सरस्वती अपार्टमेंट में स्थित मतदान केंद्र में आयोजित किया गया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने स्थानीय मतदाताओं को नामांकित के प्रति जागरूक किया।
केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने कहा कि देश भर में चुनाव आयोग के तत्वाधान में प्रत्येक बूथ पर बूथ लेवल ऑफिसर भेजने का कार्यक्रम किया जा रहा है। वे सुबह से शाम तक उपलब्ध रहते हैं। किशन रेड्डी ने कहा कि मतदाता सूची में पंजीकरण, पते में बदलाव, युवा मतदाताओं के पंजीकरण से संबंधित आवेदन पत्र जैसी सेवाओं का उपयोग किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि मतदाता सूची की गलतियों को ठीक किया जाए और 18 वर्ष से अधिक उम्र वालों को अपना वोट नए सिरे से दर्ज कराना चाहिए। किशन रेड्डी ने खुलासा किया कि वह आज बरकतपुरा मतदान केंद्र के लोगों में जागरूकता लाने के लिए एक कार्यक्रम भी कर रहे हैं, जहां उन्हें वोट देने का अधिकार है। किशन रेड्डी ने कहा कि उन्होंने इस कार्यक्रम में भाग लिया।
bjp नेता और दुब्बाका विधायक रघुनंदन राव ने साफ कर दिया है कि वह आगामी विधानसभा चुनाव में अपने क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर पार्टी आदेश देगी तो वह कहीं से भी चुनाव लड़ने को तैयार हैं। उन्होंने इस प्रचार का खंडन किया है कि वह पार्टी बदल रहे हैं।
उन्होंने साफ कर दिया कि वह किसी भी हालत में पार्टी नहीं बदलेंगे और आगामी चुनाव में bjp से चुनाव लड़ेंगे। साथ ही उन्होंने kcr के शासन की आलोचना की। वे बताना चाहते हैं कि kcr ने पिछले 10 वर्षों में गजवेल निर्वाचन क्षेत्र के लिए क्या किया है। उन्होंने कहा कि उन्हें एक दिन पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया और बिचकुंडा पुलिस स्टेशन ले जाया गया, जब वे देखना चाहते थे कि यहाँ क्या किया गया है। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ कोई मामला दर्ज नहीं किया गया। अगर वे कामारेड्डी से बसों में गजवेल आते हैं तो उन्हें डर क्यों लगता है? अब जब उन्हें रोक दिया गया है, लेकिन वे एक दिन बिना तारीख बताए गजवेल आएंगे तो वहां का बस स्टैंड कैसा है, डबल बेडरूम वाले मकानों के बारे में क्या ख्याल है, इस पर गौर करेंगे। वे जानना चाहते हैं कि केवल brs ही हमेशा सत्ता में रहती है।
पूर्व एमपी bjp नेता बूरा नरसैया गौड़ ने कहा कि वे एक साथ चुनाव की आलोचना कर रहे हैं क्योंकि उन्हें कांग्रेस और brs की हार का डर है।
उन्होंने कहा कि चुनाव से लोकतंत्र की रक्षा करने और चुनाव में धन के प्रवाह को रोकने में मदद मिलेगी। हमारे ब्यूरो चीफ श्रीनिवास के साथ फेस टू फेस नरसैया गौड़ से, जो कहते हैं कि पैसे और राजनीति में विश्वास करने वाला पार्टियां ही एक साथ चुनाव से डरती हैं।
शेरलिंगमपल्ली निर्वाचन क्षेत्र के एल्विन कॉलोनी डिवीजन के तहत दत्तात्रेय कॉलोनी और कमलम्मा नगर में शेरलिंगमपल्ली निर्वाचन क्षेत्र कांग्रेस पार्टी के नेता रघुनाथ यादव ने कांग्रेस के नाम पर पदयात्रा की।
इस मौके पर राहुल गांधी ने सभी को कांग्रेस पार्टी का विचारधारा समझाई और बताया कि सत्ता में आने पर कांग्रेस पार्टी क्या करने वाली है। इस अवसर पर रघुनाथ यादव ने कहा कि वे पिछले दो दिनों से एल्विन कॉलोनी डिवीजन का दौरा कर रहे हैं तो उन्हें लोगों से उल्लेखनीय प्रतिक्रिया मिलेगी। हर जगह लोग झुंड बनाकर आ रहे हैं और अपनी समस्याएं बता रहे हैं। रघुनाथ ने विश्वास जताया कि कांग्रेस पार्टी आने वाले दिनों में शेरलिंगमपल्ली निर्वाचन क्षेत्र के साथ साथ Telangana में भी सत्ता में आएगी। इस कार्यक्रम में कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता, कार्यकर्ता, महिला नेता और अन्य लोग शामिल हुए।
सीपीआई के राष्ट्रीय सचिव नारायण ने कहा कि पूरे देश में bjp का ग्राफ गिरेगा और एनडीए गठबंधन में शामिल आठ पार्टियों को छोड़कर बाकी सभी पार्टियों का सुपड़ा साफ हो जाएगा। उन्होंने कहा कि एक साथ चुनाव के खिलाफ केंद्र द्वारा गठित कमेटी को फर्जी बताते हुए इसकी आलोचना की। उन्होंने कहा कि अमित शाह द्वारा लिखी गई स्क्रिप्ट पर हस्ताक्षर करने के अलावा उनके पास और कोई काम नहीं है।
उन्होंने सीपीआई राज्य कार्यालय में मीडिया से बात की। वे रामनाथ कोविंद के नेतृत्व वाली एक साथ चुनाव समिति का बहिष्कार करने पर विचार कर रहे हैं। उन्होंने सभी से मिलकर इस समिति के निरस्त करने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि अगर एमआईएम पर आईटी और ईडी छापेमारी करेगी तो करोड़ों रुपए का पता चलेगा। kcr भी bjp का समर्थन दे रहे हैं। कविता को शराब मामले में गिरफ्तार करने के डर से bjp का समर्थन कर रहे हैं। नारायण ने सवाल किया कि केंद्र ने एक साथ आठ चुनावों पर राजनीतिक दलों के साथ चर्चा नहीं की और वे पार्टियों के साथ चर्चा किए बिना संविधान में संशोधन कैसे कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र जल्द होने वाले पांच राज्यों के चुनाव को स्थगित कर कुछ और राज्यों को जोड़कर कुल दस राज्यों में संसदीय चुनाव कराने पर विचार कर रहा है। उन्होंने कहा कि bjp भारत गठन पर से डरती है। उन्होंने कहा कि इंडिया अलायंस की बैठक के तुरंत बाद एक विशेष सूचना दी जाती है और संसद की बैठकें आयोजित की जा रही हैं।
वीएसटी वर्कर्स यूनियन के अध्यक्ष पी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि वह श्रमिकों के कल्याण के लिए काम कर रहे हैं। वीएसटी समारोह हॉल में एक बैठक आयोजित की गई। नए वेतन समझौते के अनुसार पंद्रह हजार एक सौ पंद्रह रुपए के वेतन में बीस हजार सत्तर रुपए की वृद्धि हुई है।
उन्होंने बताया कि श्रमिकों को सेवानिवृत्ति लाभ आठ लाख रुपए से बढ़ाकर दस लाख रुपए कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि वीएससी कंपनी तुपरान भी जाएगी और वे बिना किसी नुकसान के श्रमिकों को परिवहन सुविधा प्रदान कर रहे हैं। नैनी नरसिम्हा रेड्डी ने खुलासा किया कि उन्हें मुख्यमंत्री kcr की सलाह पर एक राजनीतिक नेता के रूप में पेश किया गया था।
टॉलीवुड खुशी फिल्म की टीम ने आज सुबह यादाद्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी के दर्शन किए। फिल्म की सफलता के बाद खुशी ने स्वामी का आशीर्वाद लिया। हीरो विजय देवरकोंडा, निर्देशक शिवा, निर्माता नवीन येरनेनी और वाई रविशंकर ने अपने परिवार के सदस्यों के साथ यादाद्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर के दर्शन किए।
हीरो विजय देवरकोंडा ने खुशी को इतनी बड़ी सफलता दिलाने के लिए दर्शकों का शुक्रिया अदा किया। सफलता की पृष्ठभूमि में फिल्म की पूरी टीम एक परिवार के रूप में यादाद्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी से मिलने आई। उन्होंने यादाद्री मंदिर को विश्व प्रसिद्ध मंदिर बनाने के लिए Telangana सरकार को धन्यवाद दिया। इस मौके पर उन्होंने यादाद्री मंदिर को भव्य बनाने के लिए Telangana सरकार को धन्यवाद दिया।
रंगारेड्डी जिले के राजेंद्र नगर में भारी बारिश हुई। इस भारी बारिश के कारण कई कॉलोनियां और निचले इलाके पानी में डूब गए। नारसिंगी और बालाजी कॉलोनी में घरों में पानी भर गया है।
बालाजी कॉलोनी के निवासियों को बारिश की पानी घरों में घुसने से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कॉलोनी के लोगों ने नगर निगम अधिकारियों के व्यवहार पर रोष जताया। नारसिंगी के लोगों ने चिंता जताई है कि अगर बारिश हुई तो बालाजी कॉलोनी जलमग्न हो जाएगी। अब भी उपनिवेशवादियों ने स्थानीय नेताओं से इस पर ध्यान देने और इसकी देखभाल करने को कहा है।
कुछ दिनों से भीषण गर्मी झेल रहे Telangana के लोगों को मौसम विभाग ने खुशखबरी दी है। इसमें कहा गया है कि अगले तीन दिनों तक पूरे राज्य में बारिश होगी। कई जिलों के लिए येलो अलर्ट और ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है।
हैदराबाद के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि उत्तर पूर्व बंगाल की खाड़ी में सतही परिसंचरण के कारण आज से एलुंडी तक हल्की से भारी बारिश होगी। यह पता चला है कि संयुक्त आदिलाबाद, निजामाबाद, जगतियाला, राजन्ना सिरिसिला और सिद्दीपेट जिलों में यहाँ वहाँ बहुत भारी बारिश होगी। हैदराबाद, रंगारेड्डी, मेडचल, मलकाजगिरी, विकाराबाद, मेदक, संगारेड्डी, कामारेड्डी, वरंगल, हनुमकोंडा, महबूबनगर, नलगोंडा, खम्मम, भद्राद्री, कोत्तागुडेम, पेद्दापल्ली, करीमनगर, जयशंकर, भूपालपल्ली और मुलुगु जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है।
मेडचल जिले के दमईगुड़े में एक पेट्रोल पंप के पास मोटर चालकों ने विरोध प्रदर्शन किया। वाहन चालक इस बात से नाराज थे कि वे पेट्रोल में पानी मिलाकर बेच रहे हैं।
उन्होंने कहा कि बैंक प्रबंधन और कर्मचारी इस बारे में पूछने वाले ग्राहकों को आतंकित कर रहे हैं। पेट्रोल विक्रेता चाहते हैं कि संबंधित अधिकारी दम्मईगुड़ा बंक के मालिक के खिलाफ कार्रवाई करें, जो पेट्रोल में मिलावट कर वाहन चालकों को बेच रहा है। अगर आप बोतलों में पेट्रोल डालकर उसकी जांच करें तो उसमें लगभग आधा पानी है, बाकी आधा पेट्रोल है। वाहन चालक चिंता व्यक्त कर रहे हैं कि पानी में मिला पेट्रोल फैलने से उनके वाहन क्षतिग्रस्त हो जाएंगे।
भारतीय रिजर्व बैंक दो हज़ार रुपये के नोट बंद करने का ऐलान कर चुका है। इन बड़े नोटों को एक्सचेंज या बैंकों में जमा करने का मौका 30 सितंबर तक ही दिया गया है। इस बीच बैंक सेंट्रल बैंक ने एक बार फिर अहम घोषणा की है। हालांकि 19 मई को आरबीआई ने सनसनीखेज घोषणा की। 2000 रुपए के नोटों के चलन से वापस लेने का निर्णय लिया गया। इससे लोग एक बार फिर असमंजस में पड़ गए हैं।
आरबीआई ने इससे पहले 500 और 1000 रुपए के नोट बंद कर दिए हैं। वहीं 2000 रुपए के नोट जारी करने के बाद मार्केट में ये नोट ज़्यादातर नहीं दिख रहे हैं। इसका मतलब ज़्यादातर लोगों के पास ये बड़े नोट नहीं है। आरबीआई समय समय पर हिसाब किताब देता रहा। 2000 रुपये के नोटों को वापस लेने के बाद से उसके पास कितने पैसे आए हैं, इकतीस अगस्त तक चलन में मौजूद 2000 रुपये के तिरानवे फीसदी नोट बैंकिंग सिस्टम में वापस आ गए। इसके मूल्य तीन दशमलव बत्तीस लाख करोड़ रुपए स्पष्ट किया गया। वर्तमान में शून्य दशमलव चौबीस लाख करोड़ रुपए का निवेश है। अब तक कुल सर्कुलेशन रुपए आरबीआई ने कहा दो हज़ार रुपये के सत्तासी प्रतिशत नोट जमा के रूप में आए, जबकि शेष तेरह प्रतिशत बदल गए। लेकिन प्रचलन में शेष सात प्रतिशत दो हज़ार रुपये के नोट जल्दी जमा कराए जाए। इस महीने को सदुपयोग किया जाए। रिजर्व बैंक स्वच्छ नोट नीति के तहत दो हज़ार रुपये के नोट चलन से वापस ले लिए गए। रिजर्व बैंक द्वारा कराए गए कई सर्वे में भी लोगों ने दो हज़ार रुपये के नोट का इस्तेमाल नहीं किया। भारतीय रिजर्व बैंक ने स्वच्छ नोट नीति के नाम पर मौजूद बड़े नोटों को खरीद लिया है। ऐलान किया गया है, दो हज़ार रुपये के नोट लंबे समय तक नहीं चलेंगे। साढ़े छः साल पहले जिस दो हज़ार रुपये के नोट की किसी को उम्मीद नहीं थी, वह अब आश्चर्यजनक रूप से गायब हो रहा है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता रिजर्व बैंक क्या कहता है और इसका बचाव करता है। इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता केंद्र सरकार और क्या कहती है और इसका समर्थन करती है। तो अब यह सच है। यह सारी कठिनाई आम आदमी और औसत आदमी के लिए है। पता हो कि 8 नवंबर 2016 को पुराने बड़े नोटों के बंद होने के बाद मुद्रा को एक बार फिर आने वाली मुश्किलों से बचाने के लिए 2000 रुपये के नोट लाए गए। यह आश्चर्य की बात नहीं है। उस समय इस नोटों को किसी तरह प्राप्त करने की खुशी एक तरफ थी, लेकिन इसे बदलने का तरीका न जाने का दर्द दूसरी तरफ था। आरबीआई ने भी कहा है वह यह बड़ा नोट सिर्फ ज़रूरत के लिए लाए हैं। आरबीआई ने आधिकारिक तौर पर घोषणा की है, काले धन का स्वरूप बदलने के लिए नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा शुरू किए गए दो हज़ार रुपये के नोट को आठ साल बाद बंद कर दिया जाएगा। नतीजा यह हुआ, इस नोट के लिए खर्च किए गए जनता के हजारों करोड़ रुपए राख में बदल गए। प्रत्येक नोट को छापने में तीन दशमलव चौपन रुपये का खर्च आता है। वर्तमान में प्रचलन में मौजूद तीन सौ छत्तीस दशमलव तीन करोड़ रुपए के दो हज़ार रुपये के नोटों पर एक हज़ार एक सौ नब्बे करोड़ रुपए खर्च किए गए। फिलहाल इस नोट के बंद होने से जनता का एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा पैसा गंगा में बह दिया गया। रद्द किए गए एक हज़ार रुपये के नोट को छापने की लागत चार दशमलव अठारह रुपये है, यानी चौंसठ पैसे ज़्यादा दस रुपये के नोट की छपाई पर दस रुपये का खर्च आएगा। बीस रुपये के नोट के लिए एक दशमलव शून्य एक रुपये आरबीआई प्रति पचास नोट पर एक दशमलव शून्य एक रुपये खर्च कर रहा है।
वर्ष 2016 में देश के इतिहास में पहली बार 2000 रुपये का नोट जारी किया गया था। प्रचलन में मौजूद 2000 रुपये के नोटों में से लगभग उन्नासी प्रतिशत नोट मार्च 2017 से पहले जारी किए गए थे। इकतीस मार्च 2018 को देश में 2000 रुपये के नोटों की कीमत सबसे ज़्यादा थी। इस साल मार्च के अंत तक यह तीन दशमलव बासठ लाख करोड़ रुपए तक सीमित है। कुल नोटों में इनकी हिस्सेदारी दस दशमलव आठ फीसदी है। आरबीआई ने वर्ष 2018 से 19 से 2000 रुपए के नोटों की छपाई बंद कर दी है। दिसंबर तक देश में करेंसी नोटों की कीमत बत्तीस दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए थी। इकतीस मार्च 2017 तक नौ दशमलव पाँच सौ बारह लाख करोड़ रुपए मूल्य के 500 और 2000 रुपए के नोट थे। मार्च वर्ष 2022 के अंत तक बाईस दशमलव शून्य सत्तावन लाख करोड़ रुपए हुए। मार्च 2020 तक 2000 रुपए के दो सौ चौहत्तर करोड़ नोट प्रचलन में है। मार्च 2022 तक 500 के नोट बढ़कर चार हज़ार पाँच सौ चौपन दशमलव अड़सठ करोड़ हो गए। कुल सर्कुलेशन में पाँच सौ रुपये के नोटों की हिस्सेदारी चौंतीस दशमलव नौ फीसदी है। दस रुपये के नोटों की हिस्सेदारी इक्कीस दशमलव तीन फीसदी है। इस बीच इस महीने दो हज़ार रुपये के नोट बदलने की आखिरी तारीख है। आरबीआई ने कहा, लोगों के पास शून्य दशमलव चौबीस लाख करोड़ रुपए मूल्य के दो हज़ार रुपये के नोट है। वापस आए नोटों में से सत्तासी प्रतिशत जमा के रूप में आए, बाकी को लोगों ने बैंकों में कम मूल्य के नोटों में बदल दिया। इसी साल 19 मई को आरबीआई ने घोषणा की है वह इन नोटों को वापस ले लेगा। कोई भी व्यक्ति अपनी निकटतम बैंक शाखा से संपर्क करके और अपने खाते का विवरण बताकर दो हज़ार रुपये के नोट बदल सकता है, लेकिन आरबीआई की गाइडलाइंस के मुताबिक जिनके पास बैंक खाता नहीं है वो भी दो हज़ार रुपये के नोट बदल सकते हैं। इससे पहले ग्राहकों को बैंक में अपना नाम, मूल्य विवरण, स्थान, विनिमय तिथि आदि के साथ एक अनुरोध पर्ची भरनी होगी। ग्राहक अपने दो हज़ार रुपये के नोट बदलने के लिए नज़दीकी बैंक में जाकर फॉर्म जमा कर सकते हैं। भारतीय स्टेट बैंक ने स्पष्ट किया है, दो हज़ार रुपये के नोट बदलने के संबंध में कोई पहचान प्रमाण देने की ज़रूरत नहीं है और न ही कोई फॉर्म भरने की ज़रूरत है। इसमें कहा गया है, अधिकतम बीस हज़ार रुपये मूल्य के दो हज़ार रुपये के नोट बिना मांग पर्ची के बदले जा सकते हैं। इन नोटों को अपने खाते में जमा करने की कोई विशेष सीमा नहीं है, लेकिन इसे केवाईसी मानदंडों और अन्य कानूनी आवश्यकताओं का पालन करना होगा। कुछ साल पहले आरबीआई ने काले धन की जमाखोरी पर लगाम लगाने के लिए दो हज़ार रुपये के नोटों की छपाई बंद करने का फैसला किया था। अब इन नोटों को वापस लेने का फैसला किया गया है क्योंकि ये बहुत कम चलन में है। नवंबर 2016 में दो हज़ार रुपये के नोट जारी किए गए थे। इन नोटों को आरबीआई अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस की धारा चौबीस एक के तहत प्रचलन में लाया गया था। इस एक्ट के मुताबिक मौके के हिसाब से दस हज़ार रुपये से कम कीमत के बड़े नोट छापे जा सकते हैं।